तो दोस्तों, एक तरफ जहां पे इंडियन Air Force 114 फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर तैयारी कर रहा है, तो वहीं पे हाल ही के खबर के मुताबिक इसमें से तीन एयरक्राफ्ट ऑलरेडी आउट हो चुका है। अब इस टेंडर में F fifteen, F sixteen, F A eighteen super hornet, Rafale और Gripen एयरक्राफ्ट है। पर दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों में भी Gripen एक ऐसा एयरक्राफ्ट है जिसे लेके बताया जा रहा है कि ये भी लगभग लगभग टेंडर से आउट ही है, जिसका मेन कारण है तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि क्यों भारत के तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट के कारण स्वीडन के साब ग्रुप को India के टेंडर में एक बड़ा झटका मिलने वाला है और क्यों इन एयरक्राफ्टों को अब टेंडर से लगभग बाहर ही माना जा रहा है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, हाल ही में MRFA टेंडर को लेके हुए कई सारे घटनाओं के बाद और कई सारे खुलासों के बाद अब सबसे बड़ा चर्चा का विषय बना है इस टेंडर में कौन से एयरक्राफ्ट को इंडियन Air Force के द्वारा चुना जाएगा। हालांकि अगर देखा जाए तो टेंडर में फिलहाल बताया जा रहा है कि पांच एयरक्राफ्ट है और एक तरीके से टेंडर से रशिया के Mikoyan MiG thirty five, Sukhoi S U thirty five और यूरोपियन कॉन्सोर्शियम की तरफ से निर्माण किया हुआ यूरो फाइटर टाइफून बाहर निकल चुका है। पर इस टेंडर में जो एयरक्राफ्ट शामिल है उसमें कुछ एयरक्राफ्टों को सबसे अग्रिम पंक्ति में देखा तो जा रहा है, लेकिन कुछ एयरक्राफ्टों को अब सबसे निचले पंक्ति में भी देखा जा रहा है, जिनमें एक एयरक्राफ्ट है J S thirty nine Gripen E. दोस्तों, यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि फिलहाल India इसे संपूर्ण technology transfer के साथ भारत में निर्माण करने को लेकर आगे बढ़ रहा है और बताया जा रहा है कि करीबन 96 एयरक्राफ्ट India में technology transfer के साथ निर्माण होगा, जबकि 18 एयरक्राफ्ट को ऑफ द शेल्फ परचेज किया जाएगा। और दोस्तों, ये भी रिपोर्ट है कि इस साल के अंत तक एयरक्राफ्टों को प्रोक्योर करने को लेकर ग्लोबल टेंडर को जारी कर दिया जाएगा। हालांकि दोस्तों, इंडियन Air Force की तरफ से उठाया गया ये कदमों को देखते हुए लग रहा है कि हमें जल्दी पता चल जाएगा कि इस टेंडर के अंतर्गत इंडियन Air Force कौन सा एयरक्राफ्ट खरीदना चाहता है। पर इस तरीके के कंफर्म खबर आने से पहले एक्सपर्टों का मानना है कि इस टेंडर में फिलहाल Rafale ही सबसे मजबूत दावेदार है। तो वहीं पे Rafale के विपरीत स्वीडन के साब ग्रुप की तरफ से निर्माण किया हुआ J S thirty nine Gripen E सबसे कमजोर एयरक्राफ्ट है। और दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के कमजोरी के पीछे मेन कारण है तेजस एयरक्राफ्टों के अलग अलग वेरिएंटों का डेवलपमेंट। हालांकि दोस्तों, चाहे जो भी एयरक्राफ्ट इस टेंडर में चुना जाए उस एयरक्राफ्ट को तेजस एयरक्राफ्टों के अलॉन्ग साइड ही ऑपरेट होना है, जिसे पिछले साल ही खरीदने को लेकर एक बड़ा ऑर्डर दिया गया था। और दोस्तों, इसी कारण से एक्सपर्टों का कहना है कि Air Force ऐसा कोई भी एयरक्राफ्ट को अपने बेड़े में शामिल नहीं करेगा जो तेजस एयरक्राफ्ट के बराबर का ही क्षमता रखता हो। दोस्तों, Gripen एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो ये 1988 में अपना पहला उड़ान भरा और 1996 में इसे स्वीडिश Air Force में ऑपरेशनली शामिल किया गया और तब से लेके अब तक साब ग्रुप के तरफ से 271 से अधिक Gripen एयरक्राफ्टों का निर्माण किया गया है, जिनमें Gripen E इसके सबसे मॉडर्न वेरिएंट है। जबकि तेजस एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो ये 2001 में अपना पहला उड़ान भरा और दो हज़ार पंद्रह में इसे ऑफिशियली इंडियन Air Force में इंट्रोड्यूस किया गया। रिपोर्ट के मुताबिक अब तक 31 तेजस मार्क वन एयरक्राफ्टों को तैयार करके इंडियन Air Force के हवाले किया जा चुका है, जबकि हाल ही में जो 83 एयरक्राफ्टों का ऑर्डर दिया गया है, ये मार्क वन के सबसे अपग्रेडेड वर्जन मतलब मार्क वन ए है। पर वायुसेना के लिए हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ से इसके मार्क टू वेरिएंट के ऊपर भी काम किया जा रहा है और संभावित इस साल के अंत तक या अगले साल के शुरुआत में मार्क टू एयरक्राफ्ट को रोल आउट किया जाए। हालांकि दोस्तों दोनों एयरक्राफ्टों के टाइमलाइन में काफी अंतर होने के बावजूद एक्सपर्टों का मानना है कि तेजस मार्क वन ए और ये जो Gripen एयरक्राफ्ट है इनमें काफी अधिक समानताएं हैं और एक तरीके से देखा जाए तो Tejas mark one A Gripen एयरक्राफ्टों के सभी रोल को बारीकी से निभा सकता है। हालांकि वहीं पे अगर तेजस मार्क टू जिसका डेवलपमेंट हो रहा है उसे देखा जाए तो ये Gripen के सबसे आधुनिक वेरिएंटों से भी कई मामलों में आगे है। दोस्तों अगर एयरक्राफ्टों के कुछ कंपोनेंटों को कंपेयर किया जाए तो सबसे पहले कंपेयर करना चाहिए दोनों एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले इलेक्ट्रॉनिक सूट का। दोस्तों Gripen एयरक्राफ्टों में Aggressor integrated electronic warfare system का इस्तेमाल किया गया है और ये जो सिस्टम है ये highly accurate radar warning detection और आइडेंटिफिकेशन को प्रोवाइड करता है। हालांकि इसके अलावा इस सिस्टम में लेटेस्ट जैमिंग टेक्निक और significant amount passive counter measure system भी है जो कि चैफ और फ्लेयर होता है। तेजस एयरक्राफ्ट में इसके विपरीत इंडिजीनियस इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सूट का इस्तेमाल किया गया है जिसमें integrated radar warning receiver, self protection jammer, chaff और फ्लेयर सिस्टम तो है ही, साथ में इसके पास बियॉन्ड विजुअल रेंज कैपेबिलिटीज भी है। दोस्तों मॉडर्न एयरक्राफ्टों को बिल्ड करने वाले कंपोनेंटों को अगर देखा जाए तो यहाँ पे कंपोजिट मटेरियल को सबसे बेहतरीन एयरफ्रेम बिल्डिंग मटेरियल के रूप में देखा जाता है। किसी एयरक्राफ्ट में अगर अधिक मात्रा में कंपोजिट मटेरियल का इस्तेमाल होता है तो ये एयरक्राफ्ट को खाली हल्का नहीं बनाता है बल्कि एयरक्राफ्ट को हाईली स्ट्रेंथ भी बनाता है। कंपोजिट मटेरियल एयरक्राफ्ट में जॉइंट्स और रिपीट्स को भी घटाता है, जो एयरक्राफ्ट के जो स्ट्रक्चर है उसकी इंटेंसिटी को बढ़ाने के साथ साथ उसमें दरार आने के संभावनाओं को भी घटा देता है। हालांकि अगर दोस्तों कंपोजिट मटेरियल के इस्तेमाल को देखा जाए तो यहाँ पे तेजस एयरक्राफ्ट Gripen एयरक्राफ्टों से बढ़ोतरी ले जाता है। तेजस एयरक्राफ्टों में करीबन 45% स्ट्रक्चर कंपोजिट मटेरियल से बना हुआ है, जबकि Gripen एयरक्राफ्ट में ये मामला केवल मात्र 25% का है। पर दोस्तों अगर रफ्तार और रेंज के मामले को देखा जाए तो यहाँ पे Gripen बाजी ले जाता है, क्योंकि दोनों एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले इंजन के मामले में तेजस के इंजन थोड़ा कमजोर है। तेजस एयरक्राफ्ट में जनरल इलेक्ट्रिक के F four zero four G E I N two zero after burning turbofan engine का इस्तेमाल किया गया है, जिसमें full authority digital engine control system है। पर दोस्तों ये जो इंजन है ये अधिकतम 85 किलोन्यूटन थ्रस्ट को जनरेट कर सकता है। Gripen एयरक्राफ्ट में जनरल इलेक्ट्रिक के ही आर एम सिक्सटीन इंजन का इस्तेमाल किया गया है, जो कि F four one four G E thirty nine E engine है। ये अधिकतम 98 किलोन्यूटन थ्रस्ट को जनरेट कर सकता है, जिस कारण Gripen एयरक्राफ्ट के टॉप स्पीड 2460 किलोमीटर पर आवर मतलब करीब करीब मार्क टू है, तो वहीं पे तेजस एयरक्राफ्ट के टॉप स्पीड 1980 किलोमीटर पर आवर मतलब करीब करीब मार्क 1.6 के आसपास है। हालांकि दोस्तों इंजन के कारण एयरक्राफ्ट के रेंज के ऊपर भी असर पड़ता है।
वहीं पे रेंज को अगर देखा जाए तो Gripen एयरक्राफ्ट का जहां पे कॉम्बैट रेंज करीब करीब 1500 किलोमीटर और फेरी रेंज करीब करीब 4000 किलोमीटर है, तो वहीं पे तेजस एयरक्राफ्टों के ये रेंज Gripen से काफी कम और कॉम्बैट रेंज केवल मात्र 500 किलोमीटर और फेरी रेंज करीब करीब 3200 किलोमीटर है। दोस्तों एयरक्राफ्ट के अगर आकार को भी कंपेयर किया जाए तो स्वदेशी तेजस एयरक्राफ्ट के लंबाई जहां पे 43 फीट है तो वहीं पे Gripen का लंबाई करीब करीब 49 फीट है। तेजस का जहां पे विंग स्पैन 27 फीट 11 इंच के आसपास है तो वहीं पे Gripen के विंग स्पैन करीबन 27 फीट 7 इंच के आसपास है। और एयरक्राफ्ट के अगर ऊंचाई को देखा जाए तो तेजस करीबन 14 फीट 5 इंच ऊंचा है तो वहीं पे Gripen 14 फीट 9 इंच के आसपास ऊंचा है। इसका सिंपल मतलब यह है कि तेजस एयरक्राफ्टों के मुकाबले में Gripen एयरक्राफ्ट आकार में थोड़ा बड़ा है और दोस्तों बड़ा होने से एयरक्राफ्टों के जो राडर क्रॉस सेक्शन है वो भी बढ़ता है। हालांकि तेजस एयरक्राफ्टों में कॉम्पोजिट मटेरियल का इस्तेमाल किया गया है जो एयरक्राफ्टों को Gripen के मुकाबले में हल्का भी करता है और साथ ही साथ राडर क्रॉस सेक्शन को छुपाने में भी मदद करता है। दोस्तों वजन को भी अगर देखा जाए तो दोनों एयरक्राफ्टों के वजन में भी काफी फर्क है। तेजस एयरक्राफ्टों का जहां पे एम्प्टी वेट करीब करीब 6560 किलोग्राम है तो वहीं पे मैक्सिमम टेक ऑफ वेट करीब करीब 13,500 किलोग्राम है। पर Gripen इससे काफी अधिक भारी और करीब करीब इसका एम्प्टी वेट 8000 किलोग्राम और मैक्सिमम टेक ऑफ वेट 16,500 किलोग्राम है। पर दोस्तों अगर एयरक्राफ्टों के पेलोड क्षमता को भी देखा जाए तो इसमें काफी अंतर है। Gripen के भी पेलोड क्षमता India के तेजस एयरक्राफ्ट के मुकाबले में अधिक है और करीब करीब 7200 किलोग्राम है, तो India के तेजस का पेलोड क्षमता करीब करीब 5300 किलोग्राम है। दोस्तों एयरक्राफ्टों के अगर लैंडिंग डिस्टेंस को देखा जाए तब भी आपको पता चलेगा कि दोनों एयरक्राफ्ट में काफी अधिक समानताएं हैं। और दोस्तों Gripen एयरक्राफ्ट जहां पे बिना ड्रैग शूट के 800 मीटर लंबे रनवे के ऊपर लैंड कर सकता है तो वही ड्रैग शूट के केवल 500 मीटर के रनवे के ऊपर इसका लैंड करने का क्षमता है। पर तेजस एयरक्राफ्ट को देखा जाए तो ये बिना ड्रैग शूटर के करीब करीब 750 मीटर रनवे पे लैंड करने का क्षमता रखता है। और दोस्तों इन सभी क्षमताओं को अगर एकत्रित किया जाता है तो आपको आसानी से पता चल जाएगा कि दोनों एयरक्राफ्टों के बीच में ज्यादा कुछ अंतर नहीं है, जिस कारण अगर Indian Air Force को Gripen जैसे एयरक्राफ्टों को चुनना है तो उससे बेटर तो तेजस एयरक्राफ्टों को ही बड़े मात्रा में खरीदना होगा। तो इसके अलावा और एक फैक्टर है इसमें इस्तेमाल होने वाले हथियार। तेजस एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल होने वाले एयर टू एयर मिसाइलों को देखा जाए तो इसमें Astra beyond visual range air to air missile, R seventy three, I derby, ASRAAM, within visual range air to air missile और पाइथन जैसे मिसाइल शामिल है। इसके अलावा तेजस में 23 मिलीमीटर के गन, वो भी ट्विन बैरल वाला गन है। हालांकि इसमें और भी कई तरीके के स्वदेशी हथियार लगाने का बात कहा जा रहा है, जिनमें ब्रह्मोस के नेक्स्ट जनरेशन वर्जन मतलब ब्रह्मोस एनजी तक शामिल है। इसके अलावा तेजस एयरक्राफ्ट के एच फिफ्टी नाइन सीरीज के रशियन हथियार Rudram, Hammer, K H thirty five series के एंटीशिप मिसाइलों को कैरी कर सकता है और प्रिसीजन गाइडेड और लेजर गाइडेड म्यूनिशन के रूप में भारत के द्वारा, फ्रांस के द्वारा, अमेरिका के द्वारा और रशिया के द्वारा निर्माण किया हुआ बॉम्ब्स को कैरी करने का क्षमता रखता है। Gripen को अगर देखा जाए तो इसमें I R I S T, M nine Sidewinder, A darter, M B D और मीटियोर जैसे air to air missile, K E P D three fifty, R V S fifteen F antiship missile और सीरीज़ के कई तरीके के बॉम्ब के साथ मार्क 82 बॉम्ब को लगाया जा सकता है। हालाँकि दोस्तों, हथियारों के कैपेबिलिटी में दोनों एयरक्राफ्ट लगभग सेम टाइप के हथियार कैरी करने का क्षमता रखता है तो वहीं पे तेजस में जो हथियार है ऑलरेडी बड़े मात्रा में इंडियन Air Force में शामिल है। इस वजह से तेजस एयरक्राफ्टों के मामले में भारत को एडिशनल हथियार खरीदने का आवश्यकता नहीं पड़ेगा। साथ ही साथ अगर देखा जाए तो तेजस का ज़्यादातर हथियार स्वदेशी हथियार है, इसलिए हथियारों के मामले में भारत को एक तरीके से आत्मनिर्भरता मिल जाएगा। और दोस्तों, इससे भी बड़ा फैक्टर ये है कि भारत अब तेजस मार्क टू का डेवलपमेंट कर रहा है, जो Gripen के मुकाबले में अधिक ताकतवर है। और जिस तरीके से ये MRFA deal को आगे बढ़ाया जा रहा है और जिस तरीके से तेजस मार्क टू के प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाया जा रहा है, इसमें दोनों एयरक्राफ्ट लगभग सेम टाइम में ही इंडियन Air Force के बेड़े में शामिल होगा। और दोस्तों, इसका सिंपल मतलब ये है कि Gripen एयरक्राफ्टों के मुकाबले में उस दरमियान इंडियन Air Force के पास स्वदेशी अधिक ताकतवर ताकतवर एयरक्राफ्ट होगा, जो एक तरीके से Gripen के संभावना को तो घटाता ही है, साथ में Gripen को खरीदने को लेके भी एक तरीके का क्वेश्चन रेस करता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को ही प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।